सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं ध्येय टीवी पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आइए एक नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। सबसे पहले हम बात करेंगे भूजल अधिनियम 2020। जी हाँ, अगर आज आपने न्यूज़पेपर देखा होगा तो आपको पता चला होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने इससे संबंधित कोई निर्णय लिया है, डिसीजन लिया है और उसकी चर्चा काफ़ी न्यूज़पेपर में बनी हुई है। देखेंगे बढ़ता हुआ जो जल संकट है भारत के संदर्भ में, उससे उत्तर प्रदेश सरकार किस तरह से निपटने का प्रयास कर रही है और आने वाले समय में क्या यह एक उदाहरण एग्जाम्पल सेट हो सकता है अन्य राज्यों के लिए या फिर यह सिर्फ खातापूर्ति है। वहीं जो दूसरी हमारी खबर होगी उसमें हम बात करेंगे C R B M Pranash missile. देखेंगे आखिर ये Pranash मिसाइल क्या होता है और क्यों खबरों में बना हुआ है, इसकी विशेषताएं क्या हैं और आने वाले समय में यह कैसे भारत की सुरक्षा को मजबूत करेगा। तो साथ ही साथ हमारी जो चुनौतियां जो पड़ोसी देशों के साथ बनी हुई हैं उसमें कैसे शांति स्थापित करने में मदद कर सकता है। वहीं तीसरी जो हमारी खबर होगी वह होगी नासा से और उसका नाम है मार्स 2020 रोवर। देखेंगे आखिर यह क्यों खबरों में है। आइए एक एक करके हम इन खबरों को विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे भूजल संसाधन विधेयक 2020। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इसका पूरा जो नाम है वो भूजल अधिनियम 2020 है। संसाधन इसलिए शब्द जोड़ा गया है क्योंकि जल क्या है, एक संसाधन का प्रमुख रूप है और उसके लिए यह शब्द यूज है। अब देखिए, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं पानी पर। एक कहावत हम लोगों ने सब सुन रखा है और वह है कि बिन पानी सब सून। और हकीकत भी यही है कि अगर पानी खत्म हो जाता है तो हमारे पास कोई विकल्प नहीं बचता। जैसे अगर गर्मियों का समय है, अगर आप जो है कि स्टूडेंट हैं और आप किसी शहर में रह के पढ़ाई कर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि किसी दिन अगर आपका सप्लाई का पानी नहीं है तो आपको क्या करना होता है, जो पैक्ड बोतल के पानी आते हैं उस पर निर्भर रहना होता है और उस समय आपको समझ में आता है कि पानी की कीमत क्या है। वर्तमान समय में यह कहावत जो है कि अब यथार्थ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके पीछे का कारण यह है कि पूरे देश में वाटर क्राइसिस बढ़ता चढ़ा हुआ है। आपने इससे पहले अभी कुछ समय पहले देखा होगा नीति आयोग ने एक इंडेक्स जारी किया था जिसका नाम था वाटर कंपोजिट मैनेजमेंट इंडेक्स, और ठीक इसी तरह से अभी कुछ दिन पहले ही वाटर स्ट्रेस इंडेक्स भी आया था। इन दोनों ही रिपोर्ट्स की अगर बात करें तो आपको पता चल रहा है कि जो भारत में जो जल संकट है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। उन्हीं को हम कवर करने का प्रयास करेंगे और इसी के साथ हम देखेंगे उत्तर प्रदेश सरकार की पहल। तो देखिए, औद्योगिकरण, नगरीकरण और बढ़ती जनसंख्या और उसकी जो आवश्यकताएं हैं, उसकी जो मांग है, उसकी वजह से जो है कि जल संकट तेजी से बढ़ रहा है और इसके वजह से क्या हो रहा है, ग्राउंड वाटर तेजी से कम हो रहा है। अब प्रश्न आएगा ग्राउंड वाटर क्या होता है। ये देखिए, मैं मान लेता हूँ यह एक कोई क्षेत्र है और इस क्षेत्र में यह कोई मिट्टी का भाग है। तो आपने देखा होगा कि जब आपको हैंडपम्प लगाना होता है, समरसेबल लगाना होता है, तो आप क्या कहते हैं, ड्रिलिंग करते हैं, गड्ढा खोदते हैं। तो है क्या, ये जो मिट्टी है, मिट्टी में कुछ कण होते हैं और इन कणों में जो जगह होती है इन्हीं में पानी जाकर रिस रिस कर इकट्ठा रहता है और इसी को हम पंप करके क्या करते हैं, निकालते हैं। तो जो पानी आपकी ज़मीन के अंदर जो मिट्टी के जो क्षेत्र हैं उसमें जो संचित रहता है उसको ग्राउंड वाटर कहते हैं। और ये ग्राउंड वाटर बहुत ज़्यादा नीचे तक नहीं होता, इसका मतलब ये नहीं कि एक किलोमीटर नहीं, ये सामान्यतः जो है कि डेढ़ सौ, दो सौ फीट कुछ एरिया में या तीन तीन सौ मीटर तक भी गहरा होता है। और सामान्यतः होता क्या है कि जब वर्षा का पानी होता है तो वर्षा का पानी जब गिरता है तो जहाँ पर जितनी वर्षा होती है और जितनी नीचे तक पानी पहुँच पाता है, ग्राउंड वाटर की कंडीशन वही होती है। आपने एक चीज़ गौर किया होगा कि कुछ क्षेत्रों में क्या होता है, जहाँ पे ज़्यादा वर्षा होती है, पानी की उपलब्धता ज़्यादा होती है, तो अगर आप वहाँ पे छोटा सा गड्ढा, मतलब 10 से 15 फीट भी गहरा गड्ढा करें तो आपको पानी आसानी से मिल जाता है। कारण क्या है कि वहाँ पर जल की आपूर्ति बनी हुई है और वह क्या हो रहा है, जो उसका ग्राउंड वाटर है वो रिचार्ज होता रहता है। ठीक इसी तरह से अगर नदी के किनारे, चूंकि नदी के किनारे नदी का क्षेत्र जो होता है उसमें नदी का जल प्रवाहित होकर वहाँ पर जा रहा है और वहाँ पर अगर आप थोड़ा सा गड्ढा खोदते हैं तो आपको पानी मिल जाता है, तो इसी को बोलते हैं ग्राउंड वाटर। तो अब क्या हो रहा है, ग्राउंड वाटर तेजी से कम जा रहा है। कुछ समय पहले आपने देखा एक संकट आया था चेन्नई में और बेंगलुरु में। यहाँ पे क्या हुआ था जो है कि पानी की जो है कि इतनी किल्लत हो गई है कि जो है कि टैंकर से पानी सप्लाई किया जाता है और इसके लिए पाँच से छः छः किलोमीटर लंबी लाइनें लगती हैं। लोग अपने घरों के बाहर डब्बे रख देते हैं और इंतजार करते हैं कि कब पानी मिले। तो ये जो कंडीशन बेंगलुरु और चेन्नई में क्रिएट हुई थी, अब ये कंडीशन जो है कि इन जो है कि शहरों से बाहर भी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इसलिए हमें इसलिए थोड़ा सचेत हो जाने की ज़रूरत है। कुछ दिन पहले ही आपने एक शहर का नाम सुना होगा और, और शहर था केप टाउन। तो जो केप टाउन शहर था उसको कहा जा रहा है कि आने वाले समय में वह घोस्ट टाउन बन जाएगा। तो जो घोस्ट टाउन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है कि घोस्ट टाउन का तात्पर्य ऐसे टाउन से होता है जहाँ पर पहले जिसका महत्व ज़्यादा था, जनसंख्या बहुत ज़्यादा था और, और वहाँ पर सभी आर्थिक गतिविधियाँ बहुत अच्छे से होती थी, लेकिन अब वहाँ का उसका महत्व खत्म हो जा रहा है, वहाँ पर लोगों को रहने में दिक्कत हो रही, तो लोग वहाँ से माइग्रेट करते हैं। तो ऐसे शहरों को बोला जाता है घोस्ट टाउन। तो जैसा केप टाउन की कंडीशन बनती हुई दिखाई दे रही है, ठीक इसी तरह भारत भी इसी ओर बढ़ता चला जा रहा है। अगर हम विश्व में सबसे ज़्यादा जल संकट वाले जो कि शहरों की सूची बनाए तो उसमें अधिकांश शहर आपको भारत के दिखाई देंगे। कुल मिलाकर आने वाले समय में यह प्रतीत हो रहा है कि 10 वर्षों में जो हमारे प्रमुख शहर हैं वो सभी शहर क्या करेंगे, वाटर क्राइसिस का सामना करेंगे।
अगर एक चीज़ और देखें, देश में लगभग चौवन से पचपन फीसदी कुएँ सूख चुके हैं और पिछले 10 वर्षों में भूगर्भीय जल स्तर अर्थात ग्राउंड वाटर में 54% की कमी आई है। सोचिए, केवल जो हमारा आज से 15 साल पहले का अगर हम तुलना करें तो जितना ग्राउंड वाटर था उसकी तुलना में 10 वर्षों में ही चौवन प्रतिशत की कमी आई है। और वर्तमान समय में 9.7 करोड़ लोग जो शहरी क्षेत्र में हैं और इनको जो है कि फ्रेश वाटर की क्राइसिस का सामना करना पड़ा, तो वहीं ग्रामीण क्षेत्र के 70% लोगों को स्वच्छ जल की आपूर्ति नहीं हो पा रही। और जब स्वच्छ जल की आपूर्ति नहीं हो पा रही है तो इससे कैसा चयन बनेगा, अर्थात स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, किसी क्षेत्र की इकोनॉमी पर क्या प्रभाव पड़ेगा, वहां पर मानव संसाधन जो विकसित हो सकता था वह नहीं हो पाएगा, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। कई डायमेंशन है, आप इसको खोलने का प्रयास करिएगा। मैं अगर उसमें स-, आ, समय खर्च करूंगा तो चूंकि वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा। I hope आप इसको समझ पा रहे होंगे कि यह बहुत ही ज़्यादा डायनेमिक लाइन है, इसका जो इफेक्ट होता है। इसी कारण जो है कि हमने देखा है 2000 आने वाले समय में 2024 तक हम प्रयास कर रहे हैं कि सभी तक क्या कर रहे हैं, टोटी के माध्यम से जो है कि पाइपलाइन के माध्यम से पानी पहुंचाएं। हालांकि देखना होगा कि हम कितना इससे कर पाते हैं, क्योंकि आज की हकीकत यही है कि जो हमारे यहाँ पहली बात तो पानी की कमी हो रही है और दूसरा आज तक हम लोगों को हैंडपंप से सभी लोगों को स्वच्छ जल की आपूर्ति नहीं कर पाए हैं, तो जो है कि पाइप के माध्यम से और टोटी के माध्यम से सबको पानी पहुँचाना एक जो है कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा उसमें चुनौतियाँ ज़्यादा नजर आती हैं। लेकिन अगर हम बिल पावर अच्छा हो, राजनीतिक इच्छा शक्ति के साथ साथ लोगों का सहयोग हो और प्रशासन सहयोग करे तो कुछ भी हो सकता है। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो लगभग इस समय 33 से 34 करोड़ लोग ऐसे क्षेत्र में रहते हैं जहां लगभग साल भर सूखा पड़ा रहता है। कुल मिल-, अगर सूखा पड़े रहने की कंडीशन आपको आप क्या समझ रहे हैं कि वहां पर ऑलरेडी क्या है, वाटर क्राइसिस बनी हुई है। पहले यह माना जाता था नदियां स्वच्छ जल का स्रोत होती हैं, लेकिन अब नदियों को अगर देखा जाए तो इनका भी जो जल है वो क्या हो चुका है, प्रदूषित हो चुका है। अर्थात ग्राउंड वाटर तो पहले से उसमें कमी आ रही और नदियों का जल प्रदूषित होता जा रहा है। कुछ पर, नदियों का जल इतना प्रदूषित हो गया है कि वह नहाने योग्य भी नहीं रहा, पीने योग्य तो बात छोड़ दीजिए। अगर हम इस समय अगर जल का उपयोग देखें कि कहाँ पर किस क्षेत्र में कितना खर्च हो रहा है, तो सबसे ज़्यादा जो हमको देखने को मिलेगा वह मिलेगा आपको 80 टू 83% कृषि के क्षेत्र में, 9 टू 11% उद्योग में और 7 टू 8% जो है कि घरेलू क्षेत्र में वाटर का उपयोग होता है। और इस तरह से पता चल रहा है कि जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है, जनसंख्या के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हम अधिक से अधिक ग्राउंड वाटर का प्रयोग कर रहे हैं और इस तरह से आने वाले समय में यह जल की मांग और बढ़ेगी और जल संकट वैसे ही बढ़ता चला जाएगा। 2030 तक भारत में जल की जो मांग हो वर्तमान आपूर्ति से वो क्या हो जाएगी, दो गुना हो जाएगी। आप समझ सकते हैं कि 2030 तक ही क्या हो जाएगी, जितना, आ, मांग है वह वर्तमान से दुगुना हो जाएगी, जबकि ग्राउंड वाटर तो नहीं बढ़ रहा, लेकिन मांग जरूर बढ़ रही है। और देखिए कुछ ही समय में क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा, तो इससे क्या होगा, जल संकट और बढ़ेगा। अब देखिए मैं आपको एक इमेज दिखाता हूं, इसमें देखा लिखा है देखिए 54% ground water wells are जो है कि डिक्रीजिंग, मतलब उनका जल स्तर घट रहा है। और ये दिखाया गया है आपको एक इंडेक्स दिखाया गया है और वह ग्राउंड वाटर को। ये देखिए जो ओवर एक्सप्लोइटेड लिखा है, इसका मतलब वह एरिया है कि जहां का ज़्यादा यूज किया जा चुका है। साथ ही साथ जो क्षेत्र, कुछ ऐसे क्षेत्र दिखाया गया है जो सेफ हैं, तो सेफ वाले क्षेत्र अगर आप देखें तो कम ही कम है, इधर कुछ दिखाई देगा, कुछ इधर दिखाई देगा। जो क्रिटिकल कंडीशन में है इस कलर से दिखाया गया है, देख सकते हैं। जो सेलाइन वाटर है, जो खारा जल है, वह यहाँ पर दिखाया गया है, आप ये देख सकते हैं सेलाइन वाटर है। जो सेमी, सेमी क्रिटिकल कंडीशन है, अ, कुछ क्षेत्रों की, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इस तरह से जो है कि आप देख सकते हैं कि हर क्षेत्र में भारत में जो है कि सभी जगह जल की जो आपूर्ति है एक प्रकार की नहीं है। आप प्रश्न उठा सकते हैं कि आखिर भारत में इतना जल संकट क्यों है, तो उसके पीछे का एक कारण मैं बताया कि हमारे यहाँ जनसंख्या ज़्यादा है, जनसंख्या की आपूर्ति के लिए हमें अधिक स्वच्छ जल की जरूरत पड़ रही है, उतनी जो है कि उस रेट से रिचार्ज नहीं हो पा रहा है, इस वजह से क्या है जल संकट बढ़ता चला है। दूसरा, हमारे यहाँ जो जल का रिचार्ज होने की जो प्रवृत्ति है या जो एक, अ, खास उसकी विशेषता है, वह टिकी हुई है मानसून पे। मानसून क्या होता है आपको पता है, मानसून से जब वर्षा होती है तो इसी से क्या होता है, हमारा जो ग्राउंड वाटर है वह रिचार्ज होता है। लेकिन वर्तमान समय में जो मानसून का जो पैटर्न चेंज हो रहा है, बारिश की मात्रा चेंज हो रही है और साथ ही साथ जो पक्की संरचनाएं बनाई जा रही हैं, इन पक्की संरचनाओं से ग्राउंड वाटर क्या हो नीचे तक नहीं जा रहा। आप देखिए आपके ही गांव में पहले जो है कि कच्ची सड़कें होती थी, तो कच्ची सड़कों में मिट्टी के माध्यम से पानी नीचे जाता था। अब पक्की सड़कें हो गई, नालियां हुई हैं, तो क्या होता, पानी पूरा बहकर दूर चला जाता है और वो रिचार्ज नहीं हो पाता। इसी कारण जो कि देखें धीरे धीरे प्रति व्यक्ति जो जल की उपलब्धता 1944 में 6000 घन मीटर थी, वह दो वर्ष 2000 में घटकर 2300 घन मीटर और वर्तमान में लगभग 1700 से 1800 घन मीटर के बीच रह गई है। और आने वाले समय में इसमें और जो है कि क्या होगी, कमी होगी। इसका एक अच्छा सा एग्जाम्पल आपको यह देखने को मिलेगा कि लगभग 2300 लोगों की मत जो है, लोगों की मौत जो है कि सिर्फ और सिर्फ केवल जल, स्वच्छ जल ना मिले, मिल पाने के कारण प्रतिदिन होता है। और इससे हम समझ सकते हैं कि समस्या कितनी जटिल है। इसी बढ़ती हुई मांग और पिछले 50 साल में जो आ, जो आबादी में 3 गुना वृद्धि हुई है, इसने जल संकट को और बढ़ा दिया है। और पानी की देखिए जनसंख्या में 50 साल में कितनी 3 गुना वृद्धि हुई है, लेकिन पानी की खपत जो है कि 800% बढ़ी है। आप समझ सकते हैं कि दोनों के रेशियो में क्या है, कितना अंतर है। और इसी के कारण जल संकट क्या है, बढ़ता चला जा रहा है।
इसी के संदर्भ में अभी हमने सोचा भारत का संदर्भ में समझा। अब थोड़ा सा देखिए उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में गर्मी के मौसम में उनचास से पचास जिले जो है कि जल संकट का शिकार हो जाते हैं और यहाँ पर जो है कि पीने की पानी की दिक्कत महसूस होती है। बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है यहाँ पर तो मानव संकट, यह जो कंडीशन है, यह जो क्राइसिस है, मानव संकट तक पहुँच जाता है। और आपने देखा होगा कि जब गर्मी का समय आता है तो वहाँ पे जो तालाब हैं, गड्ढे हैं, उसमें जो पानी भरे रहते हैं, जिसमें जानवर जो है कि अपनी दैनिक क्रियाएँ कर रहे हैं, उसमें जाकर लोग पानी भर के लाते हैं। हकीकत है, आप यूट्यूब पे आप इसको सर्च कर सकते हैं। ऐसे में क्या है, उत्तर प्रदेश की कंडीशन भी ठीक नहीं दिखाई देती और सिर्फ बुंदेलखंड नहीं है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के भी बहुत से क्षेत्रों में वाटर क्राइसिस काफ़ी बना हुआ है। आप उनचास जिलों को समझ सकते हैं कि कितनी बड़ा आंकड़ा है। इसीलिए उत्तर प्रदेश सरकार आने वाले समय इस चुनौती से निपटने के लिए भू जल संरक्षण विधेयक 2020 को उसने 12 फरवरी अर्थात को इंट्रोड्यूस किया है, अर्थात कल इसको इंट्रोड्यूस किया है। आप समझ पाए होंगे कि मैं ये खबर आपके लिए क्यों लेके आ रहा हूं। इसमें सरकार द्वारा न सिर्फ गिरते भूजल स्तर को रोकने के उपाय किए गए हैं, बल्कि भूजल को जो दूषित करने वालों के खिलाफ जुर्माना और सजा का भी प्रावधान किया गया है। अर्थात जब तक गर्मी का पूरा चरम स्वरूप अपने सामने आए और जल जो है कि तेजी से घटे, उससे पहले ही सरकार ने प्रयास प्रारंभ कर दिए हैं। हाँ, यह जरूर देखना होगा कि इसका इंप्लीमेंटेशन किस तरह से दिखाई देता है, लेकिन अगर विधेयक के रूप में देखें तो इसको अनुमति मिलती हुई दिखाई दे रही है और इससे पता चल रहा है कि सरकार ने प्रारंभिक तौर पे तो कदम उठा दिए। इसके तहत सभी सरकारी और निजी कॉलेजों तथा स्कूलों को वर्षा जल संचयन प्रणाली विकसित करना होगा। इसका मतलब होता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग का जो कॉन्सेप्ट है कि मान लीजिए पूरा प्रांगण है, अस्पताल का है, स्कूल का, कॉलेज का, उसमें जो वर्षा हो उसका पानी कहीं कलेक्ट किया जाए और उसको मिट्टी वहीं किसी पाइप के माध्यम से उसी के ग्राउंड वाटर में डाल दिया जाए, जिससे जो वर्षा का पानी हो बर्बाद ना हो सके। अगर हम बरसात के पानी का ज़्यादा नहीं, हम 10% भी प्रयोग कर लें तो हमारे लिए जल संकट जो है कि नहीं रहेगा, हम जो है कि वाटर सरप्लस वाले ही देश के रूप में बन सकते हैं। लेकिन कंडीशन क्या है कि हमारे यहाँ जल का जो वर्षा होता, वर्षा का जो जल होता है उसका बिल्कुल भी उपयोग नहीं होता और ना ही हम उसके लेकर केयरफुल हैं। तो कुल मिलाकर यह बात कही गई है। इसी के तहत सबमर्सिबल जो पंप लगाने के लिए अब आपको क्या करना होगा, पहले ऑनलाइन पंजीकरण करवाना होगा और यह जो है कि अनिवार्य कर दिया गया है, तभी आप क्या करें सबमर्सिबल करवा पाएंगे। इस पंजीकरण का जो है कि घरेलू जो उपभोक्ता है किसान, उनसे तो कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा, लेकिन जो व्यावसायिक प्रयोग होगा उस पर शुल्क लिया जाएगा। एक कमेटी रहेगी, वह देखेगी कि व्यावसायिक उपयोग किस स्तर का है, उसी हिसाब से आपसे शुल्क लिया जाएगा। शहरी क्षेत्र में तीन सौ वर्ग मीटर से बड़ा घर बनाने के लिए मकान मालिक अगर सबमर्सिबल पंप लगाता है तो उसके लिए उससे क्या करना होगा, अनुमति भी लेनी होगी। तो साथ ही साथ वर्षा जल संचयन प्रणाली भी बनाना होगा, अर्थात उसको अपने यहाँ जो वाट मानसून का जो वर्षा का पानी आएगा उसको इकट्ठा करने के लिए भी कदम उठाना होगा और दिखाना होगा कि हमने इस तरह से प्रयास किए हैं। आपको पता है जैसे तमिलनाडु में जो है कि बहुत समय पहले ही वहाँ पे कह दिया गया था कि कोई भी घर बनेगा तो या कोई भी बिल्डिंग बनेगी तो उसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग अर्थात वर्षा जल संचयन को करना अनिवार्य होगा। तो उसी की तरफ जो है कि उत्तर प्रदेश ने एक कदम उठाया। हालांकि तमिलनाडु की जो अधिनियम है उसकी तरह कठोर नहीं है, लेकिन फिर भी चूंकि दोनों की कंडीशन भी अलग है उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु की, खैर तो उसके वजह से यह जो है कि काफ़ी अच्छा एक अभी तक तो दिखाई दे रहा है। इस विधेयक के प्रावधानों को लागू करवाने के लिए ग्राम पंचायत से लेकर प्रदेश स्तर तक कमेटी बनाई जाएगी, जो सिर्फ न सिर्फ नजर रखेगी बल्कि देखेगी आखिर इसका इंप्लीमेंटेशन ठीक हो रहा है कि नहीं। अगर कोई व्यक्ति भूजल को प्रदूषित करते हुए पहली बार पकड़ा जाता है तो उसे छह माह से लेकर एक साल तक की सजा और दो लाख से लेकर पाँच लाख तक का जो है कि आर्थिक दंड देना हो सकता है। अगर उसको दूसरी बार उसको पकड़ा जाता है तो यह जो समय है यह बढ़ जाएगा, इससे दूसरी बार में दो से पाँच वर्ष तक की सजा हो जाएगी और पाँच से दस लाख रुपए तक का आर्थिक दंड होगा। तीसरी बार में सात साल की सजा और बीस लाख तक का जुर्माना देने की बात कही गई है, अर्थात उस पर व्यक्ति पर लगाया जाएगा। यहाँ पर एक चीज और ध्यान दीजिए, यह तो व्यक्ति के स्तर पर हुआ, लेकिन आपने देखा होगा बहुत सी बोरिंग कराने वाली कंपनियां होती हैं, तो उनसे भी कहा गया कि अब आपको पंजीकरण करवाना होगा और हर तीसरे माह आपको सूचित करना होगा कि आपने कितने जो है कि बोरिंग किए, कितने ड्रिलिंग किए। इससे सरकार यह डिसाइड कर सकेगी कि किसी क्षेत्र में कितने सबमर्सिबल हैं, कहां पे कितने ज़्यादा ग्राउंड वाटर का यूज हो रहा है। इसके साथ साथ शासन के स्तर पर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में एक 18 सदस्यीय भूजल प्राधिकरण बनेगा, जिसमें विभिन्न विभागों के सचिवों के साथ साथ जल संरक्षण के विशेषज्ञ शामिल होंगे और यह प्रयास करेंगे कि सभी विभाग समन्वय स्थापित करके कि आने वाले समय में जो जल संरक्षण को और बढ़ाया जाए, इस पर नजर रखा है। साथ ही साथ जो कि जो प्राधिकरण ऐसे क्षेत्रों को अधिसूचित करेगा जहां पिछले पाँच साल में प्रति वर्ष 20 सेंटीमीटर प्रति वर्ष की दर से भूजल नीचे जा रहा है, अर्थात पहले वह पानी ऊपर मिलता था और प्रति साल वह नीचे जा रहा है, ऐसे क्षेत्रों को इंडिकेट किया जाएगा और सबसे पहले प्राइमरी स्टेज पर इन्हीं जो है कि शहरों पर कदम बढ़ाया जाएगा, जिससे क्या हो सके, रोका जा सके। अब देखिए, अभी तक हमने इसके मिनट समझ लिए हैं, तो हमें क्या पता चला है कि भारत में जो कंडीशन है वहाँ पे क्या है, वाटर की क्राइसिस है, और ये जो वाटर की क्राइसिस है इसको हम दूर कर सकते हैं मानसून के माध्यम से। साथ ही साथ हम जो है कि क्या करें, अगर हम रिड्यूस करें हम इसको पानी को रिड्यूस मतलब कम उपयोग करें, रीयूज करें जो कि हम बहुत कम कर पाते हैं, हम इसको क्या करें, रिसाइकिल करें, यह करके हम इसको पानी को संरक्षित कर सकते हैं। मानसून को हम पानी को ग्राउंड वाटर के रूप में रिचार्ज करें, वाटर हार्वेस्टिंग या जो है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो जल संचयन की प्रणाली उसको विकसित कर सकते हैं। साथ ही साथ कम पानी वाले फसलों का उत्पादन कर सकते हैं। जो अभी हमारे यहाँ अभी घरेलू क्षेत्रों में जो है कि कितना भी कोई व्यक्ति जल उपयोग कर सकता है उस पर हम लिमिट लगा सकते हैं। कुल मिलाकर हमें कुछ ना कुछ क्या करना होगा, इस वाटर क्राइसिस से निपटने के प्रयास करने होंगे। क्या-क्या प्रयास और कर सकते हैं आपको भी पता है, ज़्यादा हम इस पर बात नहीं करेंगे। लेकिन अगर हमने इस वाटर क्राइसिस की जो समस्या है, चुनौती को ध्यान नहीं दिया तो इसके जो काफ़ी नकारात्मक प्रभाव पड़ेंगे। और ये जो नकारात्मक प्रभाव पड़ेंगे आप इसको जैसा चाहें वैसा लिख सकते हैं, यह निगेटिविटी नहीं है, बल्कि इसको आप दिखाइएगा कि गिरता हुआ भूजल स्तर हमारे लिए काफ़ी बड़ा चुनौतीपूर्ण कंडीशन है और इससे तुरंत जो है कि निपटने की जरूरत है। ये तो हमने बात की भारत के स्तर पर, लेकिन हमें अगर देखा जाए कि जो हमारे यहाँ जो गिरता हुआ भूजल स्तर है वो सिर्फ जो है कि केवल उत्तर प्रदेश और की ही समस्या नहीं है, बल्कि अन्य राज्यों की भी समस्या है। कहीं हमारे यहाँ देखिए बाढ़ आ रहा है और कहीं सूखा पड़ रहा है, तो ये क्यों हो रहा है? इन दोनों में कहीं ना कहीं हमने समन्वय स्थापित नहीं किया है और इन दोनों में समन्वय स्थापित करने के लिए हमें जो मानसून की प्रक्रिया है और मानसून से जो वर्षा की प्राप्ति होती है इसको थोड़ा सा ध्यान देकर इसके आधार पर काम करना होगा, क्योंकि सभी क्षेत्रों में ना तो वर्षा पर्याप्त होती है, आ, मतलब एक बराबर होती है, और ना ही जो है कि एक समय होती है। तो हमें कुछ ऐसा प्रयास करना होगा जिससे जिन बाढ़ क्षेत्रों में बाढ़ आती है वहाँ बाढ़ ना रहे और जिन क्षेत्रों में सूखा पड़ता है सूखा ना रहे। अगर सभी जगह हम वाटर को जो है कि वो एक इक्वल अमाउंट में फ्लो करा सकते हैं तो आने वाले समय में हम क्या करेंगे, जल संकट से निपट पाएंगे। लेकिन इससे पहले हमें एक चीज़ और ध्यान देना होगा, और वह ध्यान देना होगा जो कंक्रीट के हम शहर बनाते जा रहे हैं, ये कंक्रीट के शहर किसी भी तरह से ना तो ग्राउंड वाटर के पॉइंट ऑफ व्यू से, ना तो इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ना इकोसिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से, किसी भी तरह से ये हमारी शहरी संरचना ठीक नहीं होती है। अगर हम शहर विकसित भी कर रहे हैं तो हमें कुछ ना कुछ ऐसा करना हो चाहिए कि हर 10 से 15 फीट पे कुछ ऐसे गड्ढे हमें बनाने होंगे जिससे ग्राउंड वाटर क्या हो, रिचार्ज होता रहे। अदरवाइज जो कि पूरा शहरी पानी जो है कि नदी और नालों के माध्यम से बंगाल की खाड़ी और अरब सागर तक पहुंचता रहेगा और हमारे यहाँ फ्रेश वाटर कम होता रहेगा, और इसी समय निपटने की जरूरत। आइए हम बात करते हैं दूसरी खबर पर। दूसरी खबर जो हमारी स्क्रीन पर है, C R B M Pranash missile. आपको थोड़ा सा पहले इसकी बेसिक चीज़ें बता दूं, तब आपको पता, आप थोड़ा सा इससे जुड़ जाएं, फिर मैं बताता हूं कि आखिर ये क्या मिसाइल है। 5 फरवरी से लेकर 9 फरवरी तक लखनऊ में 11वें डिफेंस एक्सपो का आयोजन किया गया।
और जब यहाँ पर यह जो आयोजन किया जाता है तो यहाँ पर जो है कि हथियारों की जो है कि प्रदर्शनी भी लगाई जाती है। यहाँ पर करेक्ट कर लीजिएगा, टाइपिंग एरर है। तो हथियारों की जो है कि प्रदर्शनी के साथ साथ सेना के जवान अपने कर्तव्य दिखाते हैं, अर्थात यह बताया जाता है कि किसी देश की सामरिक क्षमता कैसी है, उसको थोड़े माध्यम से जो है कि प्रेजेंट किया जाता है। और इसमें बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां, बहुत से देशों के लोग इसमें शामिल होते हैं और वह बताते हैं कि हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी है, आप इसको खरीद सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इस प्रकार की सूचनाएं आपको इस प्रकार के डिफेंस एक्सपो में मिलती हैं। जैसे आपने देखा हो ऑटो एक्सपो होता है, डिफेंस एक्सपो होता है, तो इसमें क्या होता है, सामान्यतः कंपनियां भागीदार करती हैं और कंपनियां किसी देश का प्रतिनिधित्व करती हैं और साथ ही साथ देशों के कई देशों के जो है कि विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री भी इसमें शामिल होते हैं। यह जो अभी आपका यह ग्यारहवां जो डिफेंस एक्सपो आयोजित हुआ, इसकी जो थीम थी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ डिफेंस इसकी जो है कि थीम रखी गई थी और इसमें सत्तर से अधिक देशों ने क्या किया, हिस्सा लिया। जब इसमें हिस्सा लिया तो इसी के कारण आप देख रहे हैं इतने ज़्यादा जब देश हिस्सा ले रहे हैं तो इसी के कारण इसको एशिया की सबसे बड़ी रक्षा प्रदर्शनी के रूप में भी इसको देखा जाता है। यह जब हो रहा है, ग्यारहवां डिफेंस एक्सपो चल रहा है, इसी समय पर जो है कि सर्जिकल स्ट्राइक जो वर्तमान समय में एक आवश्यक जो है कि हमारे लिए भाग लगने लगा है, उससे निपटने के लिए हमने प्रोजेक्ट चीता चला रखा है। चीता आप देखते ही हैं वो टूट पड़ता है तो काफ़ी जो है कि फुर्तीला होता है। तो इसके लिए अत्याधुनिक जो इजरायली मानव रहित लड़ाकू विमान हेरोन टीपी को खरीदने की बात भारत ने कहा कि हम इजराइल से खरीदेंगे। आप इसको मैंने इसलिए सिर्फ लिया, एक तो इजराइल का यह आपको नाम हेरोन टीपी का नाम याद रखना, दूसरा कि जब इस प्रकार के एक्सपो होते हैं तो बहुत बड़े-बड़े एमयू और जो है कि एग्रीमेंट होते हैं, घोषणाएं होती हैं, खरीद और बिक्री होती है। इसी डिफेंस एक्सपो में डीआरडीओ ने यह घोषणा किया कि भारत एक नया टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल विकसित करेगा और इसी टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल का जो नाम होगा वह होगा Pranash. अब आपको प्रश्न आएगा कि आखिर यह टैक्टिकल मिसाइल क्या होता है, बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है। मैं सभी चीज़ें समझाऊंगा, मैं एक एक चीज़ को समझाऊंगा, बस थोड़ा सा अभी एक चीज़ ध्यान रखिए कि यह जो आपका मिसाइल है, कौन सी आपका जो Pranash है जिसका नाम रखा गया है, यह एक क्लोज रेंज बैलिस्टिक मिसाइल होगा जिसकी रेंज दो सौ लगभग किलोमीटर होगी। अब आइए थोड़ा सा मैं बताता हूं आपको एक एक चीज़ करके कि आखिर जो है कि बैलिस्टिक मिसाइल सबसे पहले हम समझते हैं कि क्या होता है। सामान्य शब्दों में अगर कहें, जब किसी प्रक्षेप पात्र में अर्थात जो फेंकने वाला जो यंत्र जैसे रॉकेट वगैरह होता है उसके साथ दिशा बताने वाला यंत्र लगा दिया जाता है और उसकी स्पीड को हम मेंशन कर देते हैं तो उसको बैलिस्टिक मिसाइल बोलते हैं। अगर रॉकेट और मिसाइल में आपने देखा होगा क्या अंतर है कि रॉकेट समानतः किसी चीज को छोड़ता है और मिसाइल क्या होता है, हमला करता है। तो क्या होता है जब किसी प्रक्षेपास्त्र में हम जो है कि दिशा बताने वाला यंत्र लगा देते हैं और यह जो यंत्र होता है और ये पूरा जो सिस्टम हम बनाते हैं प्रक्षेपास्त्र में, जिसका उपयोग युद्ध के लिए किया जाता है, उसको बैलिस्टिक मिसाइल बोलते हैं। एक तो एक सामान्य शब्दों में है यह जो है कि अब थोड़ा सा मैं इसको समझाता हूँ आपको, फिर इमेज के माध्यम से इसको मैं बताता हूँ कैसे काम करता है, फिर आपका कॉन्सेप्ट जो है कि क्लियर हो जाएगा। ये देखिए, एक हमारा लॉन्च साइट है और ये हमारा टारगेट है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर जो है कि यहाँ से हमें लॉन्च करना है, इसको टारगेट करना है, इसको हिट करना है। तो दो प्रकार की आपने जो है कि मिसाइल सुनी होगी, उन दो प्रकार, एक सुना होगा आपने क्रूज मिसाइल, एक सुना होगा बैलिस्टिक मिसाइल। तो जो क्रूज मिसाइल होती है वो समानतः सतह के क्या होती है, समानांतर चलती हैं और जाकर टारगेट को हिट करती हैं। लेकिन जो बैलिस्टिक मिसाइल होती है वो क्या करती है, जैसे हम लोग गेंद फेंकते हैं ना, पहले गेंद ऊपर की तरफ जाती है और फिर क्या करती है, वो नीचे की ओर आकर टारगेट को अपने हिट करती है। तो यह एक तो विशेषता कौन सी थी कि यह जो है कि क्या होता है, आपके एटमॉस्फेयर से होकर राउंड करते हुए आती है, ना कि यह जो है कि आपके सत, जो है कि सतह के समानांतर चलती है। इसी के साथ साथ जब यह मिसाइल होता है, अब देखिए यहाँ पे प्राइमरी स्टेज, पहले स्टेज में हमने इसको छोड़ा, दूसरे स्टेज में देखा आपने इसका यह भाग निकल गया, तीसरे स्टेज पर यह कुछ फिर कुछ निकल जाएगा, और लास्ट में जाते जाते जो सेवन पोजीशन आती है, सेवन नंबर आता है, सिर्फ सिर्फ जो मिसाइल का जो ये आगे वाला जो भाग है जिसको हम लोग वॉरहेड बोलते हैं, यह जाके क्या करता है, टारगेट को हिट करता है। तो ये जो बैलिस्टिक मिसाइल होती हैं काफ़ी उपयोगी होती हैं। और सामान्यतः क्या होता है कि अगर आपको मान लीजिए किसी टारगेट को हिट करना है, तो अगर सीधे सीधे करें तो बहुत सी संरचनाएं होती हैं, पर्वत पहाड़ घाटियां होती हैं, और इसी के साथ साथ स्पीड का भी कुछ आ, आ, अंतर होता है, और इस वजह से जो सबसे ज़्यादा उपयोगी इस समय मिसाइलें मानी जाती हैं वो कौन सी होती हैं, बैलिस्टिक मिसाइलें। तो ये देखा हमने क्या था, दो बैलिस्टिक मिसाइलों को हमने एग्जाम्पल देखा। अधिक जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह इसमें क्या किया जाता है कि यह दागने पर पहले ऊपर जाती है और फिर यह जो है कि क्या होता है, फिर निर्धारित लक्ष्य पर अपने आप क्या कर देती है, प्रहार कर देती है। भारत में अगर आपने पृथ्वी अग्नि का नाम सुना हो, धनुष का नाम सुना हो, तो यह जो मिसाइलें हैं ये कौन सी हैं, इसी बैलिस्टिक मिसाइल का एग्जाम्पल है। अब देखिए मैंने इनका नाम बता दिया, तो इसके विषय में जो भी आप पूछ पड़े होंगे सभी विशेषताएं आपको जो है कि बैलिस्टिक मिसाइल में मिल जाएंगे। सबसे पहली जो बैलिस्टिक मिसाइल जो विकसित की गई थी वो 1930 से लेकर 1940 के बीच जो विकसित की गई थी, और वह कर गई थी नाजी जर्मनी के द्वारा। आपको पता है हिटलर का समयकाल है और उस समय इसको क्या किया गया था, विकसित किया गया था। और इसका जो सबसे पहला प्रयोग दिखाई देगा वह फ्रांस के विरुद्ध जो है कि सिक्स सितंबर 1944 में, और दो दिन बाद फिर से इसको लंदन पर इससे अटैक के, के लिए इसका प्रयोग किया जाता है।
तो ये हमने समझा। अभी क्या था, बैलिस्टिक मिसाइल। बैलिस्टिक मिसाइल कैसे काम कर रही है ये हमने देखा। दूसरा है टैक्टिकल मिसाइल। एक शब्द और था कि यह क्या होगा, एक टैक्टिकल मिसाइल। टैक्टिकल मिसाइल वह मिसाइल होती है जो कम दूरी के लिए प्रयोग की जाती है और साथ ही साथ यह वाहनों पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर इसको आसानी से पहुंचाया जा सकता है और इसका त्वरित उपयोग सीमित उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है। साथ ही साथ यह सामान, युद्ध सामग्री और परमाणु जो वारहेड होते हैं, अर्थात परमाणु जो बम होते हैं उनको अगर मिसाइल में आप लगाना चाहें तो भी इसको लगाया जा सकता है। अब देखिए फिर से मैं आपको वही इमेज दिखाता हूँ, इमेज से माध्यम से फिर से इन सब चीज़ों को मैं आपको समझाता हूँ कि आखिर ये टैक्टिकल जो मिसाइल होती है कैसे काम करती है। ये देखिए आपके स्क्रीन पर देखिए प्रहार मिसाइल है। जो प्रहार मिसाइल है ये देखिए क्या है, किसी ट्रक पे इसको रखा गया है। तो कुल मिलाकर अगर हम इस मिसाइल को लॉन्च करना है तो हमें कहीं इस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी बना के नहीं रखना होगा कि हमें वहाँ पे जो है कि मिसाइल खड़े करके रखना है और हम वहाँ से ही यूज कर सकते हैं। चूँकि इसको इसको जब भी छोड़ा जाता है काफ़ी झटका लगता है और पूरा एक वेल इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है मिसाइल को छोड़ने। लेकिन ये जो प्रहार मिसाइल है ये एक टैक्टिकल मिसाइल का एग्जाम्पल है और इसी तरह से हम जो है कि Pranash एक टैक्टिकल मिसाइल विकसित कर रहे हैं और इसको देखिए ट्रक के माध्यम से, छोटे-छोटे जो है कि ऑटो के माध्यम से, अर्थात छोटे-छोटे गाड़ियों के माध्यम से इसको हम लॉन्च कर सकते हैं। इसको जब लॉन्च करते हैं तो जैसा कि मैं बताया कि यह सीमित उद्देश्यों के लिए होता है। मान लीजिए एक कंडीशन आ गई कि पाकिस्तान ने कभी, हालांकि वो नहीं करेगा, मान लीजिए उसने कभी ऐसा कंडीशन आया कि उसने तुरंत जो है कि आ, मिसाइल दाग दी या कुछ उसने हमारे जो है कि क्षेत्र में प्रवेश किया। अब अगर हम उनकी सेना को रोकना चाहते हैं तो दो हैं, या तो हम जो है कि पूरी अपनी फौज को वहां पहुंचाएं, दूसरा यह है कि अगर हमारी जो है कि इस प्रकार की टैक्टिकल मिसाइलें हैं तो हम दूरी से उन, भी उनको रोक सकते हैं, उनके किसी एरिया पर उनको हिट कर सकते हैं, जिस रास्ते से फौज बढ़ रही उस पर हम पूरी फौज के एक टुकड़े पर हम इसको जो है कि हमला कर सकते हैं। तो इसका जो उद्देश्य होता है त्वरित करने के लिए होता है, अर्थात मिसाइलें देखिए हमेशा त्वरित के लिए होंगे, लेकिन इसमें क्या होता है जो अन्य मिसाइलें होती हैं जैसे आपको अग्नि है तो अग्नि के लिए आपको क्या करना होगा, पूरा एक प्रोसेस है कि आपको क्या है कि जो आपका नेशनल स्टाफ है सिक्योरिटी का, उससे अनुमति लेना होगा, प्रधानमंत्री को सूचित करना होगा, प्रधानमंत्री की अनुमति लेनी होगी, वह अपनी कमेटी से डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो पूरा जो टैक्टिकल मिसाइल होता है ये लगाया इसीलिए जाता है कि कभी ऐसी कंडीशन आए कि अनुमति से लेकर हर चीज़ की अभी जो है कि हमारे पास समय नहीं है, तो तुरंत इसका त्वरित समाधान के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो कुल मिलाकर यह जो मिक्स विकसित किया जाए इसका नाम क्या होगा, Pranash रखा जाएगा, जो कि प्रहार मिसाइल, देखिए जिसका मैंने आपको इमेज दिखाया, प्रहार मिसाइल का एक उन्नत क्या होगा, संस्करण होगा। फिर प्रश्न आएगा कि प्रहार जिसकी क्षमता 150 किलोमीटर है, अब वो उसको बढ़ाकर 200 किलोमीटर हम कर रहे हैं, आखिर यह जरूरत क्यों पड़ी? हमारे पास जब प्रहार था तो इसी से हम प्रहार कर सकते थे। Pranash अर्थात जो है कि विशाल मात्रा में नाश करने की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो इसके पीछे दो कारण हैं। इसका तो पहले तो है कि जो हमारा जो प्रहार जो मिसाइल है उसमें हम कुछ टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट करना चाहते हैं, तो साथ ही साथ हम ये चाहते हैं कि इसका, इसको हम एक्सपोर्ट करके कुछ जो है कि, जो है कि करेंसी भी हम प्राप्त करें, जैसे इसरो का व्यावसायिक प्रयोग हम कर पाएँ, ठीक इसी तरह से हम डिफेंस की चीज़ों का भी स्ट्रेटेजिक एक्सपोर्ट करके कर सकें। तो इसी के लिए हमने इसमें सुधार करने का निर्णय लिया है। और इस तरह से आने वाले समय में न सिर्फ हमारे लिए यह विदेशी मुद्रा का एक स्रोत हो सकता है, बल्कि हमारी जो रक्षा प्रणाली है उसको भी मजबूत कर सकता है। और इसका जो उपयोग किया जाएगा वो त्वरित युद्ध से स्थिति से निपटने अर्थात ऐसी आकस्मिक जो है कि चुनौतियों से निपटने के लिए किया जाएगा। इसे डीआरडीओ क्या कर रहा है, विकसित कर रहा है, और इसका उद्देश्य क्या है, इसको निर्यातोन्मुख बनाना है। टैक्टिकल जो मिसाइलें होती हैं सामान्यतः 2 से 300 किलोमीटर रेंज के लिए होती हैं। जो हमारी प्रहार थी वह कितने थी, 150 किलोमीटर की थी। जो Pranash हम बनाने का प्रयास कर रहे हैं उसका जो दूरी कवर करेगी वो लगभग 200 किलोमीटर के एरिया को कवर करने का प्रयास करेगी, किया जाएगा। तो अभी जो हमारी प्रहार है, अगर हम टैक्टिकल मिसाइल किसी देश को भेजते हैं तो उन्हें एक टैक्टिकल मिसाइल क्यों चाहिए होता है कि सामने कोई पड़ोसी है या किसी क्षेत्र से वो हमला हो सकता है, तो उसके लिए अब डेढ़ सौ किलोमीटर की है तो हो सकता है बॉर्डर पे ही आपको लगाना पड़े। तो मांग की जा रही थी कि हम क्या करें, इसको, इसकी थोड़ा सा दूरी को बढ़ाएं और उसी के तहत हमने किया है। अब इससे, इस दूरी को बढ़ाकर क्या करेंगे, हम अधिक दूरी से दुश्मनों को रोकने में क्या होंगे, सक्षम होंगे। भारत ने कुछ समय पहले प्रगति नामक टैक्टिकल मिसाइल को बेचने का प्रयास किया जिसकी दूरी 170 किलोमीटर थी, और यह भी क्या था, एक टैक्टिकल ही मिसाइल था। जैसा कि मैंने बता दिया टैक्टिकल मिसाइल क्या होते हैं। तो जो है कि क्या था, 170 किलोमीटर इसकी दूरी थी, लेकिन इसने क्या किया तो लोगों का आकर्षक अर्थात जिस प्रकार इंडिया में जो है कि ग्यारहवां जो है कि डिफेंस एक्सपो हो रहा, इसी तरह अन्य देशों में होता है, तो हम वहां पर लेकर गए, किसी ने वहां पर रुचि नहीं दिखाई, तो हमने सोचा कि अब हम क्या करते हैं, प्रहार को और उन्नत करते हैं, क्योंकि उसकी विशेषताएं काफ़ी अच्छी हैं, तो उसी को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं। तो इससे क्या होगा, सम, आने वाले समय में छोटे जो द्वीपीय देश हैं उनको भी इसका फायदा मिलेगा, भारत को जो कि धन की प्राप्ति भी होगी। आपको पता है कि भारत सरकार ने अगले पाँच साल में जो डिफेंस से डिफेंस के एक्सपोर्ट से लगभग पैंतीस हजार करोड़ रुपए प्राप्ति का जो लक्ष्य रखा है वो भी क्या हो सकेगा, इससे पूरा हो सकेगा आने वाले समय में अगर यह हमारी मिसाइल प्रणाली, हालांकि यह काफ़ी इसमें समय लगेगा, लगभग वर्ष 2021 में तो इसका ट्रायल चालू होगा, तो आने वाले समय लगेगा, लेकिन अगर हम कर लेते हैं तो किसी जिस तरह से हमने इसरो को क्या किया है, एक ऐसी बॉडी के रूप में कन्वर्ट कर दिया है जो कि पूरी दुनिया में पॉपुलर है, डीआरडीओ भी पॉपुलर है, लेकिन उसका हम व्यावसायिक प्रयोग भी कर सकते हैं। आइए हम बात करते हैं अपनी तीसरी खबर पर। तीसरी खबर हमारे स्क्रीन पर है मार्स 2020 रोवर। जैसे हाँ, मार्स का मतलब होता है मंगल। आपको पता है जैसे ही मंगल की बात आती है तो आपके दिमाग में मंगलयान आ जाता है। हम अभी काफ़ी जो है कि आ, कुछ क्षेत्रों में अभी भी थोड़ा सा पीछे हैं और उसके पीछे का कारण क्या है, हमारा एक जो बैकग्राउंड, चूँकि हमने उपनिवेश रहे हैं, लेकिन इन वर्षों में अगर इसरो को देखें तो काफ़ी शानदार उसने प्रगति की है। लेकिन फिर भी यह जो है कि प्रोजेक्ट है नासा का, और इससे इन प्रोजेक्ट से हमें सीख लेना चाहिए कि किस तरह से अभी हम लोगों को कहाँ तक की दूरी तय करनी है। तो मार्स के विषय में हम बात करते हैं, सूर्य से दूरी के क्रम में बुध, शुक्र, पृथ्वी के बाद मंगल का चौथा स्थान है। इसकी जो आभा है, जो प्रतिमा है, जो इमेज बनती है पृथ्वी से देखने पर, वह लगभग रेड कलर की होती है। इसी के कारण इसको जो है कि लाल ग्रह कहा जाता है। हमारे सौरमंडल का जो सबसे ऊंचा पर्वत ओलंपस जो मोन्स है वह क्या है, मंगल पर ही स्थित है। तो इससे हमें यह पता चल रहा है कि यह हमारी जिज्ञासा का भी तो पार्ट है और साथ ही साथ आने वाले समय में जीवन की संभावना भी इस पे हो सकती है, क्योंकि बहुत से ऐसी खोजें हुई हैं जिनसे पता चला है कि वहाँ पर जीवन की संभावना व्यक्त की गई है। तो अभी हम क्या है, रिसर्च के लेवल पे हैं और इसी रिसर्च के लेवल को और आगे बढ़ाने के लिए, मंगल को और नज़दीक से जानने के लिए मार्च दो, जो है कि मार्स टू दो हज़ार बीस रोवर नासा द्वारा इस साल जुलाई से अगस्त के बीच में लॉन्च किया जाएगा। अब देखिए इस, जब यह लॉन्च किया जाएगा तो इसका कुछ ना कुछ उद्देश्य होगा और इसका जो उद्देश्य है वह है मंगल की जियोलॉजी को समझना, अर्थात वहाँ की चट्टानें, वहाँ की रासायनिक संरचना को समझना और साथ ही साथ जो अब इससे पहले वहाँ पर जीवन की कोई संभावना थी, कैसी किसी प्रकार के हमें जो है कि वहाँ पे फॉसिल्स, किसी प्रकार के हमें ऑर्गेनिज्म के सिम्टम्स वहाँ दिखाई देते हैं, कोई पॉसिबिलिटी दिखाई देती है, यह है या नहीं, इसकी अध्ययन की भी क्या किया जाएगा, जियोलॉजी के माध्यम से किया जाएगा। प्रश्न आएगा कि आखिर इसको कैसे किया जाएगा। तो देखिए यह आपका सौर मंडल है, इसका एक इमेज है आपके पास। अब आइए मैं आपको दिखाता हूं कि आखिर यह किस तरह से इसको किया जाएगा। ये देखिए आपको एक जो है रोवर दिखाई दे रहा होगा। रोवर क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि पहले हम क्या करते हैं, कुछ चीज़ों को आ, कहाँ पे स्पेस में पहुंचाते हैं। तो देखिए इसी प्रकार का क्या होता है कि आ, यह रोवर है। यह रोवर देखिए इसमें पहिए लगे हुए हैं, यह मूव कर सकता है, इसमें जो है कि कैमरे लगे होते हैं, इसमें कई प्रकार के डिवाइस होते हैं और ये क्या करते हैं अपने हिसाब से जो इनको कार्य दिया गया रहता है, जिस प्रकार का फंक्शन हमने इसमें सेट किया होता है उस हिसाब से अपनी जो गतिविधियों को चलाते हैं। आप देख सकते हैं यह जो है कि इतने बड़े होते हैं कि चट्टानों को तोड़ सकते हैं। इनके अंदर इतनी ऐसी टेक्नोलॉजी होती है कि बहुत दूरी से किसी चीज़ का पता लगा सकते हैं। तो इसी के क्रम में हमने क्या किया है, हमने मतलब नासा ने क्या किया है, मार्स 2020 रोवर को भेजा है और इसका उद्देश्य क्या है, मंगल के विषय में और जानकारी इकट्ठा करना। लैंडर जब किसी ग्रह पर होता है तो उसके बाद एक गाड़ी नुमा रोबोट, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, वहां पर उतरता है या उससे निकलता है।
और वह वैज्ञानिक गतिविधियों को अंजाम देता है। तो यही जो गाड़ी नुमा रोबोट होता है इसी को हम बोलते हैं रोवर बोलते हैं। यह जो रोवर होता है कुछ चट्टानी टुकड़ों को इकट्ठा करेगा, उनका अध्ययन करेगा और उन टुकड़ों में से कुछ टुकड़ों को धरती पर लाने का यह क्या करेगा, प्रयास करेगा। और यह इसमें हमने कुछ ऐसी भी तकनीकियों का प्रयोग किया है जिसका हम परीक्षण करेंगे। और परीक्षण किस लिए करेंगे कि भविष्य में अगर हम वहाँ पर इंसानों को भेजते हैं तो उनके लिए किस प्रकार की चुनौतियां आएंगी। जैसे आपको पता है अभी हम जो है कि क्या कर रहे हैं, हम लोगों ने कई जो है कि प्रोजेक्ट लगाए हैं। तो जब प्रोजेक्ट का मिशन पर हम काम करते हैं तो उसमें क्या होता है, एक होता है कि हम ह्यूमनॉइड वहाँ भेजेंगे। तो जब वहाँ पर ह्यूमन को भेजेंगे तो उसके लिए क्या करना होगा, पहले से ही आपको तकनीकी का परीक्षण करना होगा। तो इसीलिए ये ऐसा किया जाएगा। इस रोवर के साथ जो सबसे बड़ी बात है, एक सुपर कैम नामक एक रोबोट भी जाएगा। और सुपर कैम एक रोबोट का ही क्या ही प्रकार है। सुपर कैम दरअसल है क्या, एक कुछ चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें हाई रेजोल्यूशन के कैमरा होते हैं, इसमें लेजर टेक्नोलॉजी होती है और स्पेक्ट्रोमीटर होते हैं। और इन सभी चीज़ों को जब किसी डिवाइस में लगा देते हैं तो उसको बोलते हैं सुपर कैम। और यह इसकी जो विशेषता होती है, यह क्या करता है, साठ मीटर की दूरी से, सेवन मीटर की दूरी से भी क्या करता है, चीज़ों को समझ लेता है। अर्थात इसमें से जो लेजर टेक्नोलॉजी निकलती है उसके माध्यम से चीज़ों को काफ़ी आसानी से समझा जा सकता है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर यह जो है कि आपका रोवर है और ये रोवर है, यहाँ पे कोई चीज़ है और बहुत छोटी है, मतलब इतना समझिए कि पेंसिल के जैसे मैंने ये तो बड़ा बना दिया, मैं इसको छोटा कर देता हूँ। ये मान लीजिए जैसे ऐसे पॉइंट रखा तो भी क्या कर सकता है, इसको ये देख सकता है, इसके विषय में जानकारी प्राप्त कर सकता है। तो ऐसे ही जो कि रोबोट जो बोला जाता है उसको सुपर कैम के नाम से जाना जाता है। और इसको भी क्या किया जाए जा रहा है, इसके विषय भेजा जा रहा है। तो ये आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्या ऐसा कुछ भी है mars rover 2020 में कि जिसके वजह से वहां की संभावना पता चल सकती है? तो बिल्कुल कहिएगा हाँ बिल्कुल है, क्योंकि इसमें अभी तक की सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी यूज किया है किसने, आपने के नासा ने। यह जो लेजर है न सिर्फ परत का अध्ययन करेगा बल्कि सूक्ष्म आकार के पार्टिकल का भी अध्ययन करेगा जो कि गहराई में है सामान्यतः, उनको भी अध्ययन कर लेगा। सुपर कैम जो कि क्या करेगा, मंगल के मौसम वहाँ की गैसों का भी अध्ययन करेगा। और इस तरह से आने वाले समय में हमें वहाँ के जो है कि जल, वहाँ के जो पूरा उसका वेदर सिस्टम है उसके विषय में काफ़ी जानकारी हमें मिलेगी। उसके साथ साथ चूंकि यह तो था आपका अभी तक का अपडेट, बाकी यह जो नाम लिखे हुए हैं यह जो है कि नासा के द्वारा भेजे गए मंगल के लिए मिशन है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है कि कौन से रहे या नहीं रहे हैं। और mars rover का भी इसमें नाम आप शामिल करके पूछ सकता है कि यह इसका भाग है कि नहीं है। तो कुल मिला के ये हमने समझा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.